गर्मी के दिनों में सेहत का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी होता है। कई बार लोग अधिक गर्मी के कारण लू की चपेट में आ जाते हैं, जिससे लूज मोशन, उल्टी, घबराहट जैसी समस्या होने लगती है। इससे बचने के लिए लोग तुरंत दवाइयों का सेवन करते हैं, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा दवाई खाना आपकी सेहत को नुकसान पहुंचा सकती है। अगर आपको इस गर्मी में घबराहट, बेचैनी जैसे छुटकारा पाना है तो रोज़ाना खाने के साथ प्याज को सेवन करें। ऐसे में चलिए जानते हैं इस गर्मी में रोज़ाना प्याज खाने से आपको क्या कुछ फ़ायदे होंगे। मैं हूं आप सभी के साथ श्रावणी रॉय। इस गर्मी में डेली प्याज का सेवन सेहत के लिए फ़ायदेमंद माना गया है। प्याज में कैल्शियम होते हैं और पानी की मात्रा ज़्यादा, जिससे ये गर्मी के दिनों में शरीर को हाइड्रेट रखता है। प्याज में विटामिन सी और पोटेशियम भरपूर मात्रा में होती है। ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो गर्मी के दिनों में लू से हमें बचाते हैं। प्याज में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं जो रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में काफ़ी मदद करती है। प्याज खून को साफ करता है और पाचन क्रिया को बेहतर बनाता है। कुछ लोगों को लू की वजह से सर्दी, खांसी और पेट की बीमारी भी हो जाती है। इससे राहत पाने के लिए आप प्याज का सेवन कर सकते हैं, लेकिन याद रखें, ज़रूरत से ज़्यादा प्याज खाने से मुंह में छाले, गले में जलन जैसी समस्या हो सकती है। यहाँ तक कि कुछ लोगों को इससे एलर्जी भी हो सकती है, जैसे त्वचा पर लाल दाने, पेट में दर्द जैसी समस्या देखने को मिलती है। वही अगर आपको प्याज के सेवन से कोई भी समस्या होती है तो तुरंत डॉक्टर से सलाह लें। फिलहाल आज का वीडियो में इतना ही। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।